हरे कृष्ण। क्या आपने कभी सोचा है कि हम जब क्रोधित होते हैं तो एक दूसरे के ऊपर हम ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के क्यों बात करते हैं? हालाँकि सामने वाला हमारे पास ही खड़ा हो, हमारे साथ ही खड़ा हो, लेकिन हम बहुत ज़ोर से चिल्लाते हुए उनसे बात करते हैं। तो इस बारे में हम आज एक छोटा सा डिस्कशन करेंगे। एक बहुत बढ़िया कहानी है। तो उस कहानी के माध्यम से आप आप समझ पाएँगे कि हम एक दूसरे के ऊपर चिल्लाते क्यों हैं ज़ोर ज़ोर से क्यों क्रोध में हम बात करते हैं। तो ये <clears throat> कहानी का नाम है क्रोध और शांति। एक संन्यासी अपने शिष्यों के साथ गंगा नदी के तट पर नहाने पहुँचे। वहाँ एक ही परिवार के कुछ लोग अचानक आपस में बात कर रहे थे, है ना? वो भी गंगा नदी में स्नान करने के लिए आए थे। तो बात करते करते एक दूसरे पर वो क्रोधित हो उठे और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे। और संन्यासी ये देखकर तुरंत वहाँ से पलटे और अपने शिष्यों से पूछा, क्रोध में लोग एक दूसरे ऊपर इतने ज़ोर से चिल्लाते क्यों हैं? तो उनके शिष्यों में से कुछ शिष्य देर तक सोचते रहे और एक शिष्य ने उत्तर दिया, क्योंकि हम क्रोध में शांति खो देते हैं, इसीलिए हम ज़ोर ज़ोर से बात करते हैं, हम शांति एकदम खो देते हैं क्रोध में। तो संन्यासी ने पूछा फिर से, पर जब दूसरा व्यक्ति हमारे सामने ही खड़ा है तो भला उस पर चिल्लाने का क्या ज़रूरत है? जो कहना है वो आप धीमी आवाज़ में भी तो कह सकते हैं। कुछ और शिष्यों ने भी उत्तर देने का प्रयास किया, पर बाकी लोग संतुष्ट नहीं हुए। बाकी शिष्य जो थे वो पूरी तरह संतुष्ट नहीं हुए। अतः संन्यासी ने समझाया कि जब दो लोग आपस में नाराज़ होते हैं तो उनके दिल एक दूसरे से बहुत दूर चली जाती है है ना? जब नाराज़ होते हैं एक दूसरे से तो उनके दिल जो है, हृदय जो है, एक दूसरे से बहुत दूर चला जाता है। और इस अवस्था में वे एक दूसरे को बिना चिल्लाने, बिल्ला, बिना चिल्लाए नहीं सुन सकते। वे जितना अधिक क्रोधित होंगे, उनके बीच की दूरी उतनी ही अधिक हो जाएगी और उन्हें उतनी ही ज़ोर से चिल्लाना पड़ेगा। वो जितना ज़ोर से क्रोधित होंगे, उतनी ज़ोर से उनको चिल्लाना पड़ेगा। क्या होता है जब दो लोग प्रेम में होते हैं, तब वे चिल्लाते नहीं, बल्कि धीरे धीरे बात करते हैं, क्योंकि उनके दिल करीब होते हैं, उनके बीच की दूरी नाम मात्र की रह जाती है। वो चिल्लाते नहीं है, वो धीरे धीरे बात करते हैं, जो लोग एक दूसरे से प्यार करते हैं। संन्यासी ने बोलना जारी रखा और जब वे एक दूसरे को हद से भी अधिक चाहने लगते हैं, प्यार करते हैं, तो क्या होता है? तब वे बोलते नहीं, वे सिर्फ़ एक दूसरे की तरफ़ देखते हैं और सामने वाला उनकी बात समझ जाते हैं।
<laughs> बहुत इंटरेस्टिंग है ना कि जब लोग एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, हद से भी अधिक प्यार करते हैं तो वो कुछ बोलते नहीं। सामने वाला दूसरे को बात सिर्फ़ देखता है, आँखों में इशारा करता है और अपोजिट पर्सन जो है वो समझ जाता है कि उनको क्या चाहिए, है ना? तो इसीलिए हमें हमेशा शांति बनाए रखना चाहिए, हमें क्रोध में आना नहीं चाहिए, हमें हमेशा हमारा क्रोध को बस में करना चाहिए, ठीक है? हरे कृष्णा।